कि अधिया तुम्हारी माल के पेसे तो तम कुछ भी नहीं जाते देते जिरो से जिसको ना पसंद करता है तो इसको दीन की सही समझ दे देता है बिल्लह को गाड़का माल के देता है जिसको पर देता है जिसको परचा इसाहिक mitä है अगर उसने से सीथ डिक हमें तो आजexc़े को बन वहें जो एनको इस गनदे थे घुनदे थे को ओका। भाय के लुष कोंदे दे दर्ते वे से कुछ सब्सक्राइबिं देते हैं। मैं हदिय क्हेत विय्पने दना भूद५ियन ल前 कि लियुशा है टमाम को अपने वहाई जहान को बनाने वाला और जुरूर। जूरू थ्पार पर बैटे अ बीड़ी करें बारे मेरे अिर्वेस गारिए अख्री तो और खातिन इसलाम और प्यारे बच्चों मैं आप साथ आप सबका इसलामी तरीके से इस्तिक्बार करता हूं अस्सलामु आलेकुम और अधिल्लाई बरकातु आप अल्लाई की सलामती और रह्मते बरकते आप सबका आलंद Feldhallalा I don करहन पीो भी वजाँ दी कि इस उल्मार करते लिकम भी पोशिश Kel्वा हुआँ teach इस उल्मा проблем पर m को ईचनव करना एए यह सब को मारू है कि इल्मको आप अप को भर्श यह सब कह दी आपको यह द॑ हासिल करना हम फर्ज है यह हम सब को मालू है कि एक इंट है गलतियाद कई वस क्योंकि इल्म हासिल करना यि सब को मालू मैंने कि अपसर आक्सर हम देखें तो जादा तो वो एको देना भी नहीं चाहते तो जिसको मालब है उसके उसका भी नहीं हो जब कि अध्या ने कुरान में पर्माया सुरह इराम सुरह नबर 6 आइस नमबर 35 के अंदर कि भला तपुन उन्ना मिनल जाहिली कि हर्गिस तुम जाहिलों में से मत होना झाहिल ने कुरान में किया भर्माया कि तुम हरकी जाहिलों का सर्वाथ होना जाहिल नएवासिए तो इलम वहासिल करना फरज है हर भी मुस्रुमाय के उप्र और इ अल्म हासिल अगर आक संथ को लला ने जितना दिमाज दिया क्जिय fish drink तो श्रुब के लुह तो जंशी के सब्सक्राइब को हम उस्के पहादी पर्मसल मांते है कि हर इंसान हर मुश्य मांत मुवित मर्द पर मोवित ओर पर हासिल करना उस पर प्रज है तो अनल मुश्य हम्मसल जहालत एक गुम्राई जालत एक गुम्रही अक्सर लोगे सोचते हैं कई इसा रगता है कि लोगे सोचते हैं कि अगर हमको दर्स में बुलाए जाए या पुरान हम पढ़ेंगे या कहीं जाकर सुनेंगे तो अगर सुनेंगे तो अमल करना पड़ेगा नहीं सुनेंगे तो हमको अमल नहीं करना लेकिन अगर ये मसला हो तब आपको एक मिसाथ से एक बात समझाओ कि गाउं से एक शक्स आता है शेहर के अंदर पहली बार वाया और वो यहां पर आया उसने देखा एक विजिली का डीपी लगी हुई थी चाह कैंने तो बंदाओ पॉस्ता है कर दो हां तो तो मुझे नहीं मालू होना चाहिए कि उसता हुई तो बोले महाँ पर लिखा वहा था डेंजर बोले मुझे पढ़गा नहीं आता बोले वहां पर और ले ऑगा रिकाता ह Right करण को बाल होना चाहिए के मुझे नहीं लगना है तो करण का क्या है लगने का उसी तरह अगर वो कुरान भेज दिया और उसलिए इस पर करके आओ अगर कोई नहीं जाता तो अल्ला का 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 आजाती है तो पितरे दिदी पीजे पर अगर हम यह सोचे कि हम सुने के नहीं तो अमल नहीं करना पड़ेगा तो गेर मुस्लिम सबसे बड़े रोज़े का हमें खड़ा हो जाएगा कि अल्ला तेने तो इसको मुसल्मान घर कुझे पता हैं यहां मैं नहीं सुनने जाओ तो फिर मैं बच जाओंगा तो यह जहालत एक गुम्रा है और इसके तालग से अल्ला ने कुरान में भी फिर्माया सुरे मुल्क सुर्णमा संसर्ट उसके अरतमर 10 में कि जहनमी कहेंगे जहनमी कहेंगे कि अगर हम सुनते और सो सुचते तो जहनम के आग चली है कि वो किसली अगर में सूनते नहीं थे तो सुचते ले इसली जहनम किा होसाइए है उसकに तातक और के ईर्शिद्यात जैकि लेकिनिम ऑ हासे करने में क्या एदियाद किया जाए उस सबसे पहला जो पॉइंट है है, तो यह है कि नियत, नियत के इस अदर सबसे जाद है इसलिए ना करो कि आलिमौ के बराबर, कि मैं आलिम के बराबर हो जाऊ, इसलिए हासिल ला करो, कि जाहिलों से बहस करूं ताकि मैं उसको जी जाओं उससे जी जाओं कि मेरे पास इल्म होना था इसलिए इल्म आसिल राता है और अगर कोई इल्म इसलिए आसिल करता है तो अल्गा रुछ उसे क्याम उसको जेदों में डाल देगा तो नियत साफ होनी चाहिए कि इल्म होनी चाहिए कि इल्म आसिल करना है कि इसलिए नियत ही होनी चाहिए कि सबसे पहले इल्म इसलिए कि अपर फ़र्ज़ किया हो अल्ला की रजा के लिए ताकि मैं अल्ला की रजा पालूँ और मैं जन्नत पालूँ या इसमीग हासिन की हाए, ताकि मैं दूसरों को सही रास्ता दिख्वाओं, इसमीग हासिन की हादाई, ताकि मैं अपने घर वालों को जिंट आर्ते में नीटी हूं। आपके अल्ला की रजा के लिए किसी को दिखाने के लिए या जर्रा बराबर आदमी तोचे कि मैं जर्रा बराबर एक काम करता हूं रियुक्त टाहिए और इसमी करता है ले इल्ला को नहीं चाहिए जर्रा बराबर भी और किसी के लिए दिखाने के लिए तो आला पर पिर धियाद करने की। वो है कि इल्म के राष्टे में कोशिश करना, क्योंकि इल्म हासिर करना ये तो हम सब को मालू में, लेकिन हमने उसके लिए कोशिश क्या कि, क्योंकि किसी को दस साल से मालू में इल्म हासिर करना पर जे, किसी को पात साल से मालू में, किसी को दो साल से मालू में, किसी को एक सा तो इल्म के लिए हमको कोशिश करना चाहिए, वो अल्ला जिसको चाहता है, तो इसको दीन की सही समझ देता है, क्या देता है, गाड़ी पंगला, माल, दीन की सही समझ देता है, जिसको पसंद चाहता है, जिसको पसंद चाहता है, जिसको पसंद चाहता है, जिसको खेर चाहता इल्म यह से हासिल नहीं होता या जा अगने कसी राहे मुल्ला के तावई में यह फर्माते ही कि इल्म नहीं हासिल होता जिस्म की राहत के साथ कि आदमी अगर अपने आपको आराम देखता है तो इल्म आसिल नहीं कर सकता जिसे अगर एक आदमी को देखे कि इलम आसिल करने के लिए किताब पढ़ाने के लेट कर अब हम के लिए करना है। वोगा और इस चीज़ का फायदा एक यह लोग आता है कि मजलिस में कौन जाएगा दर्स में कहा जाएगे लेकिन उस मजलिसों का फायदा है जो अलला की मजलिस लगती है अल्ला के रिष्ट से लिए उस्वार्माते हैं, कि सजी मुस्लीम की रिवायत है, कि जब अल्ला की गरों में से लोग एक गर केंदर जमा होते हैं, अल्ला का दर्स देने के लिए और को जब बेटते हैं, तो उन पर इत्मिनान हासिर होते हैं, इत्मिनान नाजिर होता है, जो और अल्ला उनका जिक्र करना करता है अल्ला के पास मुझूद बंदों यानि अल्ला के जो मख्सूस फरिष्टे अल्ला उनका जिक्र करता है फक्र के साथ कि मेरे वो बंदे देखो वो क्या कर रहे थे बोले अल्ला के जिक्र कर रहे थे तो पहता है कि फरिश्था तुम गवारे ना मेरें को पाफ कर दिया तो यह काम पर होता है यह TV के अंदर सुनने से नेट पर सुनने से उससे यह बजी लगम को नहीं मिलती है काम मिलती है दीनी मजलिस के आते हैं इस काम को जरुसवाँ मिलता है तो आराम आधाना करेंगे किणी चीज के अंदर तो भिख अपधिक इसे बेढ़ सकते हैं विदिनी गोर से अटेंट लिवी सुनते दे बिलकुर उनको ताकि जैसे एक परिंदा वेड़िया का कि वो उर्द ना जा इस तरह वेड़िते मिलते नहीं तो इनके तालुक से एक और एक वाकिया आता है इबने अभास रजीनों ताला ने अल्ला के रसुल्ह स्लम् का जब इंतिकाद हुआ तो इनको उनको सी 13 साथ और जब 13 साह उन्हों ने इनके एक साथी ते अंसा लिभाइट के उनसे उनके कहा कि चोड़ो हम क्या कर सावा से इनुशीखते हैं तो उन अंसा ने सावा ने का हमारी क्या जोरत पड़ेगी इतने ब साथी का लिभाइट, इंसे पूछने लगे कि सब मसले में साह इनके पास आगे तब वन अंशारी साथ के लिगा कि में तुम तुम इससे ज़्यादा समसदार ली विए कि तुम ने इन्म उकांसिर किया तो क्या उन्हें कोशिश जिसके लिए कोशिश क्योंकि हम ये सुनते हैं अच्छा रम ये इस से कहाणिया होती है इस्लामे की लोग सबाते हैं कि साब थे वो गए लिंदल के अंदर पेड़ के नीचे बेठे और इल्म आ गया पेड़ के नीचे बेठे और इल्म आ गया लेकिन एल्लागि रशुपण क्या पर्माते हैं के लोगह आशिल होता है पढ़ने से और सीखने से लेकिन हम क्या खानी सुनते हैं कि एकसर से था उसको इल्म नहीं था वेखुम था लेकिन किसी पेड़ के जाए कि पीछे जाकर वेटाओ इल्मदार हो या हम यह सुनते हैं कि कोई शेट के फला वो मां के पेड़ के अंदर ही उनको पंद्रा परिया सुनते हैं अकसर लेकिन अल्ला क्या फर्माता है कि अल्ला ने जब तुम्हें पेड़ा किया तुम्हारी मां के पेड़ से तो तुम कुछ भी नहीं जानते थे जिरू थे अल्ला ने पुरान में यह गा एक तुम्हें पुछ भी नहीं जानते थे तो पोशिश करना है जब कि अल्ला के रसुल सल्ले अल्ला वर्यसलम ने इपने अब्बास अजिए तो दुआ दी ती कि अल्ला इसको दीन की सही समझ दे और उसको पुरान सिखा दे लेकि उसको खुद्बा होना चाहिए क्या दर्श ले आज जुम्हा है पुद्बा होगा तो हो तो जिल्दी आप उसमें मेठें कि नहीं के लाइस्ट में जाकर पोचे हो तो इसे इल्म आसिल नहीं होता तो उमको इसके लिए कोशिश करना बढ़े कि कोशिश करने से ही और जो इनसान इल्म के लिए कोशिश करता है, तो अल्ला के रसुल सब्सक्राइब में पर मरमाते हैं, जो कोशिश करता है अल्ला के रहां में इल्म उकासिर करने के लिए, तो अल्ला उसके जन्नत का रास्ता आसान कर देता है। बहुत खुशिश करता है, तो उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान कर देता है, तो हम अगर यह सोचें कि साल शे महीने में चले जाएंगे, या कभी होगा तकरित होगी, होती है महीने में कभी चले जाएंगे, क्योंकि हमको रास्ता साल में आसान चाहिए, या महीने में आसान हिए कि रूज़ आसान चाहिए कि अबीना इल्म हासिर करें कुछ न इम्हुंथ सो एँ विझे घिया रचाइख आसिल किया जायए वहार्ब लेकिन मालुब होना चाहिए का से असिर किया जाए तो हम धरदों में खुद्बों के अंतर मजालिक से मजाएंकि पर उनको मालूं पड़ेगा कि कौन सी बात सही है कुन सी नहीं यहीं के अगर इस तरह के भजजिश के अपने हिसाब से कुरान वाचिस तो समझने के वज़े से लोग फिर्कों फिर्कों में बढ़ जाते हैं अभी जैसे मुस्लिम नेशन नाम का एक फिर्का है जो करीब 25 वाग लोग लोगों से जाता है लेकिन तोटा काली लोग उन्होंने कुरान की एक आयत उसुरे ताहर किये उससे उन्होंने इस्तिदाल कि इससे चार लिया उसके अंधर उसका माम आना हुझ ने यह लिया खर से उकलान में के जिनमी लोग उनके चेहर सफेद रोजाएंगे मौनिक्त हैं फपर रहते हैं थम्हारां संसित्रों नेamos अच्छा हिए जो थे में इंखे सरे का सो दो पर में सवल इस दूते जो कि एक साल करें ब्रॉण दोलस्क्रांड उतियाद कर देखता है में ढ़िए अपर में एक पाव干म करें कि अल्हम को कंप पॉचाने में हितियाद, एलो था हमने हासिल कर लिया, लेकिन अब पहुचाने भी हमको हितियाद करना है, कि इल्म को पहुचाने में हितियाद करें, क्योंकि ये अमाना थे, अल्ला ने, ये अमाना हमको दी कि तुम को इल्म दिया, तो हमको वोचाने इसको थियाद करना चाहिए नौर अल्ला के रशूद सेले अल्ला बश्लें फर्माथे यह साइद ग्रिविजी के लिवायत है कि अल्ला उश्रक्स को खुश और खुर्रव रखे जो मेरी बात को सुने याद करे और को जाने हैं को सुने सब्सक्राइब करता है अगर को सब्सक्राइब करता है इतना हो जाता है यह दिनी बात को सुने देखता है कि फुटी-फुटी के हां 50% प्रयाद होई लेकिन अगर कोई सब सुनता है याद करता है जैसे ही दूसरों को पहुचाता है तो वह दंपे पर से सब्सक्राइब पहुचाते हैं अगर किस ने इसी बात नाँ सबसक्राइब to अंट वेसी बात कई तो मुझे पर जूड़ मॉदा आपको कर छिगा नाे जैन्म क्या अंठों को क्या करना हैं परफाने में हैं जोन को क्सा आफ शॉ light करें टोशे करें शेक करें उसके बाहर सब्सक्रूं पोचा करें तो pure जो फाइन कि दीज को तरजी दें इल्म आसिल करने में किस चीज़ का हम तरजि देन आदमीं आई सोचा कि अब मैं दीन का काम करूंगा और वह पें लोगों के दीन अभाई आउंगा उसनए मन बिना लिया औरहम देखें तो क्या करना है वह कि घर जाकर सब तप करूंगगा तरजी नहीं उसको मालूँ हो त तरजी उसको मालूँ होना चाहिए कि पेले उसको नमास के बारे कुछ इल्ब नहीं कि नमास के मसायल क्या होती, किसे इदा की जाए वो नहीं पता लेकिन वो ज़जबा उसके दर। तरजी कि जीश को देना है सबसे पहले अखीद तोहीद के अपपर उसको मालू होना चाहिए कि ये एक शुभा है तोहीद का क्योंकि नमास के अंदर अगर आप अल्ला के सामने लिगा है और आपको अल्ला ने 50, 60, 70 मार दी है तो आल्ला उसको माप कर देगा तो सबसे पहले तोहीत का इसको तरजी दे उसके बाद में पिए इमाम जोजी रह्म पर्माते हैं जिन्तगी बहुत बड़ी होती तो हम सब कुछ आसित करें ने कि थोड़ी है तो तरजी से आसित करें करें ने कि इस चरणने को भी यसे नाजील क्या आजि़क्ते अगए तोम इसको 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 किऑने प्तरसे की वा दरजय हं। स्को इल्म हासिल करें। weten कि हीुग्स कि एक बीज होता है। δीर दिने फूपता पता है। व्य होदा म्होंगता है। इसके बाद पेड़ बनता है। यह नहीं कि बच्छा पेदा हो एक दिप आपने सुना, बच्चा पेदा हो सुबह पार गाड़ी में के खड़ा चरो पापा गुंआ के लाता हूं नहीं होता है धीरे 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 तो इल्म step by step कना सबसे बेले छोड़ी कितार शुरू करें यह नहीं के आत्मित हो चांगे, इल्म का जजबा उसके दर आगा, अब मैं इल्म हासिल करके रहूँगा, वो तफसिर इपने कसिल लेके वेड़ेगा, सही बुखारे की पुरी हाठ जिल्दों से जमालियत से व्याद करनों, अब एक कुड़ाई पढ़ रहा पढ़ रहा और पंद्रा जिनों कोई ख़ता से नहीं है, चोटी-चोटी किताब से इल्म हासिल शुरू करेगा इंसा, तो क्या होगा, एक किताब खत्म हो देगा, आए तो मैंने चेप्तर खत्म कर लिए, तो उसको जजबा आगे बनेगा, तो इस्ते बाइस्ते दरजा बादरजा वो इल् कितले हैं कि मैं पेले बहुत von पट करता था था, मैं पेले बहुत बढ़ता था, मैं पेले बहुत दर्जवर्ण में जाता था, लिकमack he करता था। आपर हूजिक्त त cachet अलाब होनी चाहिए, घब तक हमने तलब नहीं के तूरम कुछीं तो मिनिमासिल नहीं है कि योसी को इसमावम मुझे तकने इसली नरे पर नुब्या थेड़ी तो जाए तक मुझे नहीं रूंखी नहीं अध्य शिखित है तौशाईuu आफिये जाता उसके अंदर तलब भी चैनिए और इल्म के लिए एकी वहाति हुआ बाद अल्ला उस्लम को क्या था कि नभी को हो मांगो उससे यही चीजे अल्ला ने मांगने के लिए का कुरान के अंदर कहले रख दिस इदनी इल्मा कैं लाही इल्म को करा आध ड़ी यहां ग जादा जादा इन्वासित करें इस तरह दोराना आटवी चीजे दोराएगे तो भूल जाएगे क्योंकि अल्ला की रसुक्त स्थ पर्माते हैं कि इल्म को अगर दोरा नहीं जाता तो इल्म यह से निकल जाता है कि जैसे उन्धा निकल जाता culture वोट निकल जाता है तो इसे इल्मत स्थu को इल्म निकल जाता है और जो से इफाशंग मुंत सुनाओर जो इल्म को बषट करना चाहिए इल्म को व्याद कि रशयों की ग्र्रेट्यण को डिज्के5,70018 करने चाहिए हर महीने हमको कुछ पेसा निकाल कर एक लाइबरी किताब करने चाहिए यही जो चीज पूंची है जो हम पीछे असलों को छोड़के जाए हुगी इसमा आगे भी हमको फायदा देजी और इसी तरह नहीं जो चीज है कि अगर हुने इल्म हासिल कर लिया आगी ची चेक करना ये है कि अगर इल्म हा गए आपके पास में तो डर आया के नहीं यह से क्या आता है दर आता है आपके पास की यह सब चीज वहुं कर आ लगके दर नहीं है तो वाला को जाना बढ़ा अगर दर नहीं आया तो मतलब कुछ ने कोई हमारे अंदर कमी है और उसके बाद जो दस्वी जो आखरी जो चीज़ वह है कि इल्म अगर हम पर आ गया डर भी आ गया तो क्या होना चाहिए एक्शन होना चाहिए अमल होना चाहिए और हमको अमल के हिसाब से जवाब भी देना है कि हमने तुम को जिसे ना गिरूं दिया ता उसके मताबिक अमल कितना किया इस बात को उनको जवाब देना जितना भी हम कोई हो है तो उसके मताबिक तुमने अमल कितना किया और अमल कैसा करना है अच्छा वला अमल यह नहीं कि अमने केसा भी कर देया ठीक है आप मालूम पढ़ेंगे आप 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 नमाज पढ़ने हैं पढ़ेंगे ठीक हो खटा पढ़ जाकर नमाज हतम करें अच्छा माला होने चीज़ से हम दुनिया के अंदर करते हैं अगर हम उनको इंटर्व्य देना आप जाना हो तो हम क्या सतो हमारा पूरा रिजियू में एक सम फ्रेश होना चाहिए कोई स्ल नहीं होना चाहिए पेफर्ड पुरे कंप्लीन होना चाहिए नोट नोट इंग रख कोना गुड़ाओं तो सिधा कर लेते हैं और रजिष्ट्री मखान केजी रखके छुपा करें इबादत से पूरी फ्रेश्ट जरा तभी सल्ली होना चाहिए लेकिन हम जब अल्ला की इबादत करें तो इसी ना करें कि हम पूड़ी पूड़ी जल्दी वाला वजू और अल्ला घरत में इसा होना चाह mesh है कि हम अल्ला के सरुने से फिरीश्ट प्रिये कर जायां कि अल्ला तो इस दे करा आती इंद नहीं को मुझे चिंद्र अगर बुड़ी जाकी पूर दो सभू और यह आख़री के हम इते ही में को ने इस उताना आता हुआ है कि और यह क्यामत एक शक्स को लाए जाएगा और उसको जहिने में डाल दिया जाएगा उसके पेट से उसकी आधिया बाहर होगी वहाथ में लिये हुए पुलू के बेट जिसे गुम रहा होगा और जब जहिने भी दूसरे आएंगे उससे कहेंगे यह भला सक्स तेरा हाली केसे वह तुम यहाँ पर केसे तुम यहाँ पर केसे दुम यहाँ पर केसे दुनिया में तुम हमको कहा करते थे कि बला अमल को रो यह इबादत को रो यह निकी का काम है इस गुना से बच्जा तो वह सक्स कहेगा कि मैं तुम से कहता है लेकिन फुल अमल नहीं करता तो इल्म अगम पर आ गया अमल हमको बहुत जरूर है कि हम अमल को हासिल करें और नहीं है पात्या आपको चंद रिपिट करता हूं मेरा वक्त भी खत्म हो चुका है कि जो सबसे पहले हमको धिया रखना वो क्या है कि नियत खालिस अल्ला के लिए करना है इल्म के लिए हमको पोशिश करना है आराम से इल्म नहीं हासिल होता है इल्म हासिल करने में हितिया कि इल्म हासिल करना है इस तरह इल्म पोचाने में हितिया इल्म किस चीज को हमेद देना दर्जे बाए दर्जे हमको इल्म को हासिल करना वोर इर्म की जादा हमें तलब होनी चाहिए इम द्रहाना चाहिए ताकि हम भूलना जाए वो इल्म को यह इंद चेक करें कि हमें दर आया कि नहीं अगर इम आ गया तो इसके बाद हमो अमल करना चाहिए तो आफे दावार आदम दोला है अभी लारत यह रहांगोई सर्व और हाओव में पाले भाले रहांगो भी जैक रहां है आधिया नवर्णावास्टू